मार्च 2012 तक वो रेल मंत्री रहे।
कांग्रेस की टिकट पर चुनाव लड़े और सीपीएम पार्टी के से तृणमूल।
2012 में उन्होंने देश के रेल मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। 2014 में वे बैरकपुर पे बैरकपुर से एक बार फिर से सोलहवीं लोकसभा का चुनाव लड़े और सीपीएम को हराया। 2017 में वित्त संबंधी स्थायी समिति के सदस्य बने। अप्रैल 2020 से 12 फरवरी 2021 तक वे पश्चिम बंगाल से राज्यसभा सांसद रहे और 12 फरवरी को उन्होंने राज्यसभा से इस्तीफा दिया। दिनेश जी का बहुत बहुत स्वागत है। अब मैं निवेदन करूंगा भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय जेपी नड्डा जी से कि वो पुष्पगुच्छ और पटका इत्यादि दे करके फॉर्मली दिनेश जी को पार्टी में इंडक्ट करें। अब मैं निवेदन करूंगा आदरणीय जेपी नड्डा जी से कि वे स्वागत के दो शब्द आप सबके बीच में रखें।
आज के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मेरे साथ उपस्थित त्रिवेदी जी, न्यूली ज्वाइंड हमारे मंत्री, सहयोगी भाई पीयूष गोयल जी, भारत सरकार में मंत्री और भारत सरकार में मंत्री भाई पीयूष गोयल जी, भारत सरकार में मंत्री और हमारे वरिष्ठ सहयोगी धर्मेंद्र प्रधान जी और हमारे वरिष्ठ सहयोगी संबित पात्रा जी।
भारत सरकार वरिष्ठ सम्माननीय Dinesh Trivedi जी।
आज मुझे बहुत खुशी हो रही है कि दिनेश त्रिवेदी जी को भारतीय जनता पार्टी में हम शामिल कर रहे हैं और उन्होंने इच्छा जाहिर की कि वो भारतीय जनता पार्टी के सदस्य के रूप में देश की सेवा आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में करना चाहते हैं। मैं अपनी ओर से और अपने सभी साथियों की तरफ से और करोड़ों कार्यकर्ताओं की तरफ से उनका हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। दिनेश त्रिवेदी जी का राजनीति में एक लंबा अनुभव रहा है और उन्होंने एक यात्रा, जिसको हम कह सकते हैं कि वैचारिक यात्रा राजनीति में की है। सत्ता को दरकिनार करते हुए, विचार की लड़ाई लड़ते हुए, एक बहते हुए पानी की तरह उन्होंने अपना जीवन, राजनीतिक जीवन गुजारा है। ऐसे विचारशील व्यक्ति भारतीय जनता पार्टी में शामिल होते हैं, ये दो बातों को इंगित करता है। एक तो उस बहते हुए पानी की तरह विचार में भी उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के साथ अपने आप को समावेश किया है, और दूसरा कि भारतीय जनता पार्टी में ही ये ताकत है कि सभी विचारशील लोगों को अपने साथ समा करके देश की सेवा में लगा सके, ये इसमें से दिखने को मिलता है। When I talk about uh, Dinesh Trivedi ji, I always say and I always used to say that he is a right person in the wrong party. वह एक अच्छे व्यक्ति, अच्छा व्यक्तित्व एक गलत पार्टी में है, और ये वह भी महसूस करते थे। आज उनको जब हम शामिल कर रहे हैं तो मुझे खुशी भी हो रही है कि now the right person is in the right party. सही व्यक्ति सही पार्टी में है, जहां उनका उपयोग देश की सेवा में आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हम कर सकेंगे। अगर हम इनके राजनीतिक जीवन को देखें तो he has always paid the price for principles. इन्होंने राजनीति में नीतियों के कारण कीमत चुकाई है और उस कीमत को चुकाने में वो कभी भी पीछे नहीं रहे हैं, फिर चाहे वो रेल मंत्री के रूप में हो और उसके बाद भी जिस तरीके से उन्होंने पार्टी के अंदर तृणमूल कांग्रेस में भी इन सारी बातों को कहते रहे, उजागर करते रहे समय समय पर, वह बताता है कि एक विचारशील व्यक्तित्व किस तरीके से अपनी बातों को रखता है। और अभी भी अगर हम देखें तो आप राज्यसभा के सदस्य थे, फॉर प्रिंसिपल्स आपने राज्यसभा की सीट छोड़ी है। ये आइडियलिज्म वर्सेस अपॉर्चुनिज्म, यानी अपॉर्चुनिज्म को छोड़कर, अवसरवादी विचार को छोड़कर वैचारिक पृष्ठभूमि पर आपने भारतीय जनता पार्टी के साथ आप आए हैं और इसमें से हमको यह भी दिखने को मिलता है कि आप किस तरीके से वैचारिक दृष्टि से अपॉर्चुनिज्म को छोड़कर, अवसरवादिता को छोड़कर, राज्यसभा की सीट छोड़कर के वैचारिक पृष्ठभूमि पर आपने भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन किया है। इसलिए आ, हम सब लोग आपका स्वागत भी करते हैं और यह भारतीय जनता पार्टी की विशेषता को भी बताता है कि किस तरीके से आज मोदी जी के नेतृत्व में सभी लोग देश की सेवा करने का, अगर कोई फोरम, प्लेटफॉर्म, राजनीतिक दल कार्य करने की इच्छा को पूरा करना, यह करने का अगर फोरम और पार्टी है तो वह भारतीय जनता पार्टी है। यह भी इस बात को दर्शाता है। मुझे दिनेश जी कोई दो महीने पहले मिले थे और दिनेश जी ने मुझसे कहा था कि I want to serve the nation and I want to serve in the right way. इन्होंने पार्टी की बात नहीं की थी, लेकिन इनके मन में ललक, और आप समझ सकते हैं जो हम बार बार कहते थे कि तृणमूल कांग्रेस में भ्रष्टाचार, अवसरवादिता, लोकतंत्र की हत्या, इंस्टीट्यूशंस को का, का गला घोटना, ये सब कुछ विराजमान है और इसीलिए संवेदनशील, विवेकशील व्यक्तित्व दिनेश त्रिवेदी ने तृणमूल कांग्रेस को धत्ता दे करके भारतीय जनता पार्टी में इन्होंने ज्वाइन किया है और पश्चिम बंगाल में आप सेवा करेंगे, पश्चिम बंगाल की आप सेवा करेंगे। पश्चिम बंगाल के लिए आप निश्चित रूप से चुनाव में भी आप बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे, लेकिन उसके साथ साथ पश्चिम बंगाल की सेवा में आप अग्रगणी रूप में सारे संगठन को आप के समावेश करते हुए हम सब लोग आगे बढ़ेंगे। आपका पुनः स्वागत है। यह आज की आपकी ज्वाइनिंग आइडियलिज्म की को बढ़ावा देता है, अपॉर्चुनिज्म को एक तरीके से नकारता है और इसी तरीके से अब सही व्यक्ति सही पार्टी में सही प्लेटफॉर्म पर देश की सेवा करने का आपको मौका मिलेगा, ऐसा मैं महसूस करता हूं। पश्चिम बंगाल की सेवा करने का मौका मिलेगा। पुनः आपका हार्दिक अभिनंदन और स्वागत।
बहुत बहुत धन्यवाद माननीय नड्डा जी। अब मैं निवेदन करूंगा माननीय दिनेश जी से कि वो अपने दो शब्द रखें।
सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। नड्डा जी, मैं सिर्फ धन्यवाद कहूंगा तो मुझे लगता है कि मेरी भावना अधूरी रह जाएगी। अधूरी क्या कि बिल्कुल नहीं कह सकूंगा। आज वो स्वर्ण पल है मेरे लिए जिसका नड्डा जी आप भी जानते हैं और मेरे जितने मित्र हैं वो सभी जानते हैं कि मुझे वाकई में इसका इंतजार था। और जैसे विचार की नड्डा जी आपने बात की, मैं तहे दिल से आपका अध्यक्ष जी नरेंद्र भाई मोदी, अमित शाह जी और पूरे जनता परिवार, अब जब परिवार की बात आती है तो मैं ये जरूर कहूंगा कि आज हम सार्वजनिक जीवन में क्यों हैं।
सार्वजनिक जीवन में इसीलिए है कि देश और जनता सर्वोपरि होती है। अब बहुत दशक से हम सार्वजनिक जीवन से हैं, प्राय कह सकते हैं कि कॉलेज छोड़ा और नौकरी और धंधे में कुछ खास दिलचस्पी नहीं रही मुझे। वो अपने अंदर में कुछ होता है ऐसा, वो आप सब जानते हैं। तो एक पॉलिटिकल पार्टी ऐसी होती है जो परिवार सर्वोपरि होता है, जिसको कहते हैं पॉलिटिकल पार्टी, पॉलिटिकल फैमिली। और मैं अपने तजुर्बे के साथ कहता हूं कि एक सर्वोपरि होता है कि हमें परिवार के लिए काम करना है और परिवार होता है पॉलिटिकल फैमिली, और एक परिवार होता है जनता का परिवार, और उसलिए भारतीय जनता पार्टी। तो आज मैं सचमुच ये जनता के परिवार में शामिल हुआ हूं। और हम लोग क्यों शामिल होते हैं कि जनता की सेवा, अपने विचारधारा, ये, ये मकसद तो यही होता है ना। अब वहां दूसरी पार्टी में मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं, अब सब जानते हैं, वहां एक परिवार की सेवा होती है, जनता की सेवा होती है कि नहीं मुझे पता नहीं है।
आप सभी को नमस्कार। मंच पर आज उपस्थित भारतीय जनता पार्टी विश्व के सबसे बड़ी पार्टी के सम्मानित राष्ट्रीय अध्यक्ष,
हमने कभी अपनी विचारधारा को नहीं छोड़ा जहां भी हम रहे हैं। और मेरे लिए देश सर्वोपरि रहा है और वो हमेशा रहेगा। यदि देश सर्वोपरि नहीं होता तो फिर आज जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ रही सब जगह, हम आप, आपको एक छोटा छोटी जो बड़ी बात है कि आज
आप सभी को नमस्कार। मंच पर आज उपस्थित आप सभी को नमस्कार। मंच पर आज उपस्थित
एक हमारे जो कोरोना का जो रेगुलर टेस्ट होता है, हम आपको एक उदाहरण दे रहे हैं,
आप सभी को नमस्कार। मंच पर आज उपस्थित भारतीय जनता पार्टी विश्व के सबसे बड़ी पार्टी के सम्मानित राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय जेपी नड्डा जी मंच पर उपस्थित हैं।
पीरियोडिकली कराना पड़ता है। तो आया, मैंने कहा आपका नाम क्या है? कहा मेरा रवि गुप्ता। मैंने कहा रवि बताओ क्या हो रहा है। हम ये एक महीने पहले की बात कर रहे हैं।
दोनों केंद्रीय मंत्री आदरणीय धर्मेंद्र प्रधान जी और आदरणीय पीयूष गोयल जी मंच पर उपस्थित हैं।
वो तो रवि कहता है कि बहुत अच्छा हो रहा है देश में, और कहता है कि आज हमारा सीना चौड़ा हो रहा है कि पूरी दुनिया भारतवर्ष की तरफ देख रही है, पूरी दुनिया देख रही है कि किस प्रकार भारतवर्ष आगे बढ़ रहा है, किस प्रकार भारतवर्ष तरक्की कर रहा है।
आज के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस और पार्टी को ज्वाइन करने के लिए आज हम सब जिसका इंतजार कर रहे थे, आदरणीय दिनेश त्रिवेदी जी, ये हमारे लिए बड़ा हर्ष का विषय है कि बहुत ही आ, सहज व्यक्तित्व के धनी आदरणीय दिनेश त्रिवेदी जी हमारे पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं आज।
और हम जो गरीब है ना, वो हमेशा देश की तरफ देखते हैं, और हर व्यक्ति को ये एहसास है, विश्वास है कि हमारे प्रधानमंत्री और जनता, भारतीय जनता पार्टी ये देश को सुरक्षित रखेगी। आज मेरा, हम पायलट भी रहे हैं, मेरा एयरफोर्स में काफी हमारे मित्र हैं, बहुत सारी अंदर की जब बात पता चलता है, वो कहते हैं कि इन दिनों ऐसे वाक्य हुए कि हमारे पड़ोसी मुल्क वो हिंदुस्तान को बहुत सीरियसली लेने लगे हैं। वो कहने लगे हैं कि ये देश जो कहता है अब वो ही करता है। अब जब बंगाल जितने भी होनहार आप बाहर चले जाइए, हिंदुस्तान के हैं, बंगाल के काफी हैं, प्रोफेसर हो, स्टूडेंट हो, और आज वही बंगाल वहां के जितने लोग बाहर जाते हैं, देश बाहर जाना कोई गलत बात नहीं, मगर बंगाल अपने आप में सक्षम है।
दिनों ऐसे वाक्य हुए कि हमारे पड़ोसी मुल्क वो हिंदुस्तान को बहुत सीरियसली लेने लगे हैं। वो कहने लगे हैं कि ये जो कहता है अब वो ही करता है। अब जब बंगाल जितने भी होनहार आप बाहर चले जाइए, ऐसे वाक्य हिंदुस्तान के हैं कि हमारे पड़ोसी मुल्क भी हैं, प्रोफेसर हो, वो हिंदुस्तान को बहुत सीरियसली लेने लगे वहां के जितने लोग ये देश जो कहता है अब वो ही करता।
और आज ये माहौल बंगाल में है कि वहां के जनता मुझे कहती थी कि आप यहाँ क्या कर रहे हैं, बंगाल के हर जगह। और ये आज हम भारतीय और आज वही बंगाल समावेश हुआ उसी लिए नहीं कह रहे, लोग बाहर जाते हैं, हम तंग आ चुके थे, बाहर जाना कोई गलत बात नहीं, हर एक अपने आप पड़ोसी हो, जान पहचान वाला हो, अनजान हो, फोन करके कहता था कि यहाँ तो आपके लोग आते हैं, मारपीट करते हैं, पैसा मांगते हैं।
बंगाल व्यक्ति पड़ोसी बंगाल।
एक स्कूल यदि बनाना हो और स्कूल की दीवार करनी है, वहां भी चंदा देना पड़ता है, और एक नहीं, हर रोज कोई नहीं आते। इतना आतंक, इतनी हिंसा, इतना करप्शन, मतलब बंगाल बंगाल है। आप एक तरफ कल्चर की बात करते हो और दूसरी तरफ हिंसा, और आपकी जो जबान होती है ये ये शोभा नहीं देता है। तो अंत में मैं यही कहूंगा, बंगाल का जो गौरव है वो पुनः सोनार बांग्ला जिसकी बात करते हैं, और सोनार बांग्ला क्या होता है? विचारों की बांग्ला। What Bengal thinks today, rest of the country thinks, or maybe the rest of the world thinks tomorrow. और आज बंगाल के लोग बहुत ही खुश हैं कि एक असली परिवर्तन होने जा रहा है। तो पुनः रूप से नड्डा जी, मैं आप सबका, गोयल जी, पीयूष जी सब है, आ, हमारे ऐसा है कि यहाँ हमारे बहुत पुराने दोस्त हैं और हम ये समझते हैं कि राजनीति में सर्वोपरि होता है देश, और आपने मुझे मौका दिया बंगाल की जनता के लिए काम करने के लिए, देश की जनता के लिए काम करने के लिए, और मैं जैसा भी हो, जो भी हो, आदेश दीजिएगा और हम हमेशा आप जनता के साथ रहेंगे। यही कहते हुए आपका पुनः रूप से बहुत बहुत धन्यवाद।
आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। माननीय नड्डा जी का बहुत धन्यवाद, आदरणीय पीयूष जी, आदरणीय धर्मेंद्र जी, आदरणीय दिनेश जी और मीडिया के सभी बंधु भगिनियों को बहुत नमस्कार, धन्यवाद।
बैठ जाओ भाई, अरे भैया बैठ जाओ।
अरे यार तुम नीचे बैठो यार।
लाइव पूछो लाइव।